ईआरसीपी को लेकर केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर पिछली सरकार पर निशाना साधा है। शेखावत ने कहा है कि ईआरसीपी को लेकर बीते पाँच वर्षों तक हर स्तर पर राजनीति हुई। लाभों की आपूर्ति करने के लिए केंद्र राज्यों के बीच MOU हुए, लेकिन पहले जो लोग राजनीति कर रहे थे वो अब भी राजनीति कर रहे हैं। विधानसभा में विपक्ष की टीका टिप्पणी भी टिप्पणी भी की गई। तो आपको बता दें कि गजेंद्र सिंह शेखावत की मौजूदगी में ही दोनों राज्यों के बीच हाल ही में MOU हुआ है ईआरसीपी को लेकर, और उसके बाद से लगातार वो गहलोत सरकार और पूर्ववर्ती कांग्रेस सरकारों पर हावी हैं। उसी कड़ी में उन्होंने आज पत्रकारों से वार्ता की और ईआरसीपी पर सवालों के जवाब दिए। तो आप देख सकते हैं गजेंद्र सिंह शेखावत जल शक्ति मंत्री, और अब लगातार मुख्यमंत्री, जब तत्कालीन मुख्यमंत्री अशोक गहलोत थे, उनके साथ भी खींचतान ईआरसीपी को लेकर चलती रही। तो ईआरसीपी को लेकर केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और ऐसा हमने आपको बताया कि उन्होंने विपक्ष पर निशाना साधा है और कहा है कि जो अपनी प्रतिपूर्ति कर रहे थे राजनीतिक हितों के लिए।
कि उस ईस्टर्न राजस्थान कैनाल परियोजना से जितने और जिस तरह के लाभ अपेक्षित किए गए थे, उन सब लाभों की प्रतिपूर्ति करने वाली एक नई परियोजना के MOU पर मध्य प्रदेश और राजस्थान दोनों माननीय मुख्यमंत्रियों की उपस्थिति में भारत सरकार के साथ में समझौता पत्र पर हस्ताक्षर हो चुके हैं। लेकिन उसके बाद में भी मैंने अनुभव किया कि जिन लोगों ने पहले राजनीति की थी वो उसके बाद में भी उस पर राजनीतिक बयानबाजी और राजनीतिक बाण छोड़ने से बाज नहीं आ रहे थे। मैं सोचता था कि शायद राजस्थान के सभी लोग मिलकर के उसको, उस पर माननीय प्रधानमंत्री जी को और वर्तमान में मध्य प्रदेश और राजस्थान की सरकार और सरकार के दोनों मुखिया को उसके ऊपर धन्यवाद भी देंगे, बधाई भी देंगे।